नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना channel IND Hindi tech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भारत पे एप्लीकेशन के मदद से आप किसी दूसरे bank account में या यूपीआई आईडी डालकर आप मनी ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। हम आपको बता दें कि भारत पे एप्लीकेशन पर यह कुछ दिन पहले ही लॉन्च किया गया है, जिसके बारे में कुछ लोगों को पता होगा। जिन लोगों को पता नहीं है उनको मैं डिटेल में बताने वाला हूं कि यह फीचर्स कैसे काम करता है, कैसे आप दूसरे के bank account में राशि को भेज सकती हैं। दोस्तों जब आप भारत पे एप्लीकेशन को अपडेट करोगे तो आपके सामने होम स्क्रीन कुछ इस प्रकार के इंटरफेस में नजर आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हो सेंड मनी वाला ऑप्शंस, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन ऑप्शंस नजर आ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले ऑप्शंस है bank account. आप यहाँ पर bank account number, IFSC code वगैरह डालकर फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दूसरे नंबर ऑप्शन है यूपीआई। आप यूपीआई आईडी डालकर यानी कि वर्चुअल पेमेंट एड्रेस डालकर आप बहुत ही आसानी से मनी ट्रांसफ़र कर सकती हैं। तीसरे नंबर ऑप्शन है यहाँ पर मोबाइल। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत पे एप्लीकेशन के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा या फिर रजिस्टर्ड आप किए होंगे, वह मोबाइल नंबर आप यहां पर एंटर करके मनी ट्रांसफ़र काफ़ी आसानी से कर सकती हैं। दोस्तों यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र का कोई भी चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री में है, हंड्रेड परसेंट ये सिक्योर है और आप जो है सभी प्रकार के बैंक में यह राशि भेज सकती हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि यह राशि आप कैसे सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको bank account एंटर करने की ऑप्शंस आता है। दूसरे नंबर में आप देख सकते हैं यूपीआई आईडी दर्ज कर सकते हैं। तीसरे नंबर में आप यहाँ पर मोबाइल नंबर दर्ज कर सकती हैं। हम यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी डालकर बताते हैं। अगर बैंक डिटेल के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर डालना रहेगा। अकाउंट नंबर आपको एक बार डालना है, उसके बाद फिर से अकाउंट नंबर, उसके बाद आईएफएससी कोड और रिसीवर का मोबाइल नंबर यहाँ पर आप लोग डाल दीजिए। डालने के बाद आप लोगों को प्रोसीड करना है। अब यहाँ पर पेमेंट ये कैसे होता है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर bank account डिटेल ही हम फिलअप करती हैं। तो यहाँ पर हमने बैंक डिटेल फिलअप कर दिया है। उसके बाद प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करती हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि जो भी राशि आप भेजोगे वह यूपीआई से राशि आप भेज सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस मनी को आप यूपीआई से ही सेंड कर पाओगे, लेकिन यहाँ पर भारत पे के साथ यूपीआई आप लिंक नहीं कर सकते हो। तब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर यह यूपीआई कैसे होगा। तो आपके डिवाइस में जो भी यूपीआई वाला एप्लीकेशन मौजूद रहेंगे उसे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं गूगल पे, पेटीएम, मोबीक्विक, एयरटेल और फ़ोनपे, ये सारे एप्लीकेशन आपके डिवाइस से नजर आएंगे। ठीक है, तो आपको यहाँ पर पेटीएम या फिर कोई एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर हम अमाउंट में दस रुपया एंटर करते हैं, उसके बाद सेंड मनी वाले ऑप्शंस पर क्लिक करती हैं। यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए फ़ोन पे सेलेक्ट करती हैं, उसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करती हैं। कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपको ये रीडायरेक्ट करेगा फ़ोन पे एप्लीकेशन में।
जहां पर आपको पेमेंट करना रहेगा। तो चलिए हम यहां पर वेट कर लेते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं हमें सिर्फ पेमेंट करना है, तो चलिए पेमेंट कर देते हैं। तो आप यहाँ पर यूपीआई आईडी वगैरह डालकर पेमेंट सक्सेसफुल कर दीजिए। जब आप पेमेंट सक्सेसफुल कर देंगे आपको यहाँ पर लिखा जाएगा कि आपने पेमेंट जो है सक्सेसफुल कर दिया है। और आप देख सकते हैं पेटीएम पेमेंट बैंक में हमारे पास पैसा भी आ चुका है, जो दस रुपया हमने सेंड किया था वो रिसीव हो चुकी है। इस तरह से जो है आप बहुत ही आसानी से किसी भी bank account में आप राशि भेज सकती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको सारा डिटेल पूर्वक बता दिया है। इस प्रकार से आप जो है किसी भी bank account में राशि को भेज सकते हैं। इसमें आपको BharatPe के यूपीआई के साथ रजिस्टर करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप यदि BharatPe पर अकाउंट बना चुकी हैं तो आप इस तरह से इसका इस्तेमाल भी कर सकती हैं। उम्मीद करेंगे कि आपको यह video pasand aaya होगा, स्पष्ट रूप से आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको यह video pasand आता है तो video को like kijiye, share kijiye और इस वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।